नमस्ते, नमस्कार, मेरा नम आशिस दिख्षित है और मेरे साथ है, हमारी टीम के जो सरवे सरवा है, आउटपुट हेड कहें, या एक्जिकुटर एडिटर कहें, पश्पती जी है, आज हम चर्चा करेंगे असली पपु कौन पर, असली पपु कौन, संसद में आज एक शब् कुझा की असली पपु कौन है, पपु शब्त आप जानते ही है, बैन है, चुनाओ आयोग ने बैन कर रखा है, संसद में कई और सारे शब्द बैन है, जैसे जैचंद, बाल बुद्धी, ड्रामा, विश्वास घात, शकुनीज, और जुमला जीवी, घरियाली आसू, मैं सा साथ से ज्यादा शब्द बैन है, लेकिन संसद में पपु आज फिर गूजा, पुस्त पपु नाओ, सवाल ये नहीं है कि बस्तिया किसने जलाई, सवाल यही है कि पागल के हाथ में माचिस किसने दी, इस इस अ क्वेश्चिन और इंडिया नीज तो आंसर, पपु अब जा साथ के अंदर महुआ महित्रा जी ने फिर से किया, आप बताएं क्या विवाद है। उसी शब्द का इस्तिमाल आप किसी और नेता के लिए कैसे कर सकते हैं। एक विशेशन जो है, आप पपु को एक विशेशन की तरह इस्तिमाल कर रहे हैं और वो भी एक अपमान जनक टिपन्नी के लिए। तो ये जो एक परंपरा है, जब आप संसद की भाशा की बात करते हैं, संसदिय भाशा जब हम बोलते हैं, तो संसदिय भाशा में ही हम और आप जब इस तरह के शब्दों का इस्तमाल बढ़ाते हैं, तो वो एक चिंता का विशेश होना चाहिए, महुआ मोहित्रा के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत तेज तरह रखता है, बहुत अच्छ इतना हो, इसलिए मैं थोड़ा सा लिखके नोट करके लाया हूँ, क्योंकि मेरे मुह से भी कहीं ऐसी चीज ना निकल जाए है, इसलिए थोड़ा सा नोट करके लाया है। उनको उनोंने कहा है कि दिसंबर में सारा जूट जो है सामने आ जाता है अब सरकार कह रही है पहले सरकार कहती है कि सिक्षा मिल रही है पानी मिल रहा है बिजली मिल रही है रोजगार दे रहे हैं सारी चीज़ों लेकिन गैस दे रहे हैं रसोई गैस दे रहे हैं जुला योज मैं यह कह रहा हूं कि यह आंकड़े अपनी जगह हैं और उसके बात कहती हैं कि चुनाओं में जैसे नद्डा जी अपना इस्टेट हार गए उनका उधारण उन दिया तो यह किसको टार्गेट करने कोशिश है यही जो सवाल है आशिष जी कि हम जब कोई बात करते हैं हम अप सम्मान को ठेस न पहुंचे आप जो सारी डिबेट है पपू शब्द को लेकर हम अपने बच्चों को घर में पपू कहा करते थे किसी का भी नाम हम पपू लेकर कह सकते हैं तो पपू शब्द यूँ तो किसी के लिए विवाद का विशा नहीं हो सकता है लेकिन जब संसद म हम कहते हैं और जब एक कोटन कोट एक खास तरह की सक्सियत का बयान करने के लिए हम कहते हैं महुआ में मोहित्रा ने खुद कहा है कि हम जो गोर अक्षम लोग हैं उसके लिए पपू शब्द का इस्तिमाल करना शुरू किया गया और इस संदर्व में एक खास नीता का नाम म समस्ते हैं तो उसी शब्द को लेकर आप फिर देश की संसद में आपने उसको एक तरह से वैलिडेट किया कि पपुष जो विशेशन है उसको लेकर आप फिर से पूरी चर्चा को वहीं लेके जाते हैं तो फिर सत्तापक्ष की और से फिर वो शब्द उच लेगा लेकिन आप मुझे बताइए गाली गरोज की पॉलिटिक्स पपु जैसे अभी पिछले जिनों हत्या की बात कही गई मोदी जी के लिए कॉंग्रेस की लीडर ने कही इससे पहले रामण का आ गया इससे पहले बहुत सारे विचुनाव गुजरा चुनाव में बहुत सारे इसके बाद की एक डिग्री जादा जैसे आप गाओं घर में भी जब होता है तो किसी एक ने शुरुआत की तो उसके बाद उसकी डिग्री बढ़ती जाती है तो हमको यह सोचना है कि हम देश की संसत से क्या संदेश देना चाहते हैं किस तरह की भाशा का इस्तमाल करना चा उससे एक बार फिर वो पूरा शब्द पूरी उसकी उसके पीछे का अर्थ और उसके पीछे का चलन तीनों एक बार फिर से चर्चा में रहेगा और आप सोचल मीडिया पर पिछले कुछ दो-चार घंटों से देखिए इसकी शब्द की चर्चा चल रही है तो यह जो चीज में शब्द पपो गूजा है और यह थमने वाला नहीं है ट्रेंड होगा इसके जवाब में बीजेपी लीडर जगदंबिका पाल ने भी कुछ कह दिया उसको हटाना पड़ा उसको हटाना पड़ा उन चीजों को लेकिन लगता है कि इस शब्द को लेकर के अभी संसत के बा उससे एक तरह से जिनके डिफेंस में हम उस सब का इस्तमाल कर रहे हैं वो फिर से शर्चा में आ गए तो आप नजाना चाहे अंचाहे एक गलती कर बैठी है मुझे लगता है गोल कर बैठी है इसका नुक्सान हो सकता है बिलकुल तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर लिखके बता सकते हैं कि ये जो जैसे जो बैन है शब्ड जो हम गाली नहीं देते हैं गाली बैन है उसी तरह कुछ शब्दी भी बैन है और तो ग्रासी बैन word racial फी और आप कर मीन करस्के बिलकूर